हेलो दोस्तों वेल्कम बैक तो माई चैनल सोन इन्फो टैक दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा आप अपने लैप्टोप की हार्डिश्ट ड्राइव को अप्ग्रेड कैसे कर सकते हैं अपके तो यहां पर आपके सामने हैं साइबर एक्स एसटी ला तो यह मैं आज लैप्टोप में इंसर्ट करने वाला हूं लैप्टोप में इंस्ट्रोल करके आपको दिखाऊंगा आई आपको इसका लुक दिखा देता हूं यह देखिए यहां पर यह देखिए यह हम SSD को एक तरफ रख देते हैं अभी आपको हम SSD अपक्रेट करके तिखाएंगे आपके सामने बिल्कुल सेम इसी मैथड़ से आप भी अपने लैप्टोप या डेश्टोप में SSD इंसर्ट कर सकते हैं इस्टोल कर सकते हैं और उसके बाद Windows इस्टोल कर सकते हैं अपने लैप्टोप या डेश्टोप में तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास एक स्कूडराइवर होना चाहिए यह देखें यह मैं यहां से जो है यहां पर रैम है यह पैंट्री है तो हमें हर्डिस्क पहले यहां से हम इसका स्क्रू ओपन करेंगे और इसके कवर को ओपन कर लेंगे कवर को ओपन करने के बाद क्या करना है आपको यहां पर देख लेना है आपको भी यह देखिए मैं आपको दिखा देता हूं यह स्क्रू है दो साइड और यह हार्डेस में लगे हुए हैं और यहां पर यह जो स्कुरू है यह बोडी में फिट है तो हम सबसे पहले इसके कवर को ओपन करेंगे और कवर को ओपन करने के बाद भाड़ी ट्राइब को पाहर निकालेंगे कि आपको बहुत ही काम बहुत ध्यान से करना है क्योंके इस में हार डिस्क होने का खत्रा रहता है अकर हार अर्णी हमारे आश छुट जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं यह पांसो जीबी के हार डिस्क है है इसमें इसे अप्रेट करने के बाद हम यहां पर कि 128GB की SSD लगाएंगे यह देखिए 3Gbps की स्पीड दिखाती है यहां पर यह यह देखिए यहां पर मैं दोनों दिखा देता हूं आपको बिल्कुल सेम है साइज में सेम है सब कुछ सेम है बस स्पीड का फरक है स्पीड में आप देखेंगे SSD की स्पीड 15 गुना जादा होती ह सब्सक्राइब से आइए मैं आपको इसका वेट भी करके दिखा देता हूं यह देखिए यहां पर पास है वेट करने के लिए तो यहां पर हम इसका वेट करके आपको दिखाएंगे यह देखे मैंने ओपन कर दिया यहां पर बेट करने के लिए यह देखे 32 ग्राम की हमारी है एक बार और दिखा देता हूं 32 ग्राम की हमारी से हो एक और यहांपर आप देखेंगे हो माइक हूं यहांपर यह का रंद कर लेता हूं इस बो इस सबसे पहले जैसे आप इस cover से remove करेंगे hard disk को तो यहाँ पर आपको बिल्कुल सेम ऐसे ही अपनी ssd fit कर लेनी है यहाँ पर कोई गलती नहीं होनी चाहिए नहीं तो आपकी ssd ठीक से install नहीं होगी आपके laptop में तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसके cover को remove कर लिया है यह देखें मैंने यहाँ से remove कर लिया इसके cover को यह hard disk का cover था hard disk के cover को मैंने remove कर दिया है अब हम ऐसे ही यह देखें ऐसे लगी हुए hard disk तो हम ऐसे ही इसमें ssd fit कर देंगे यह देखें यहाँ पर हमने SSD को फिट किया और उसके बाद इसक्रू जहाँ पर फिट आए महाँ से आपको कनेक्ट करनी है अपनी SSD को और पहले एक स्क्रू लेना है इसक्रू आप चाहे दो भी लगा सकते हैं क्योंकि इसमें ज्यादा स्क्रू की जरूरत नहीं पड़ती है सिर्फ SSD को रोकने का ही काम करते हैं यह स्क्रू या फिर हार्ड डिश्ट ड्राइब को रोकने का काम करते हैं यह देखें यहाँ पर मैंने इसमें बिल्कुल सेट फिट किया है तो आप दो ही स्कुरू लगाएं बाकी लगाने की कोई जरूरत नहीं है कि यह देखे मैंने सामने वाले साइड में इस स्कुरू को लगाया है वहां से निकाल कर है क्या थे स्कुरू है तो उसके बाद आपको क्या करना है यहां पर देख लेना है ज़्यादा ठाइड भी नहीं करना है इसे थोड़ा दाइनCong कि hard disk SSD crack हो सकती है अब आपको यहां पर देख लेना है आपको आपके एज़ेडी कैसे इंसर्ट होगी यहां आपको सेट नहीं बैटता है तो आपको पहले सेटिंग करना है और उसके बाद यहां से इसे अगे की सरफ इंसर्ट कर देनी है तो यह देखिए हमारे पास अब ये laptop में SSD insert हो गई है यानि install हो गई है तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें comments box में जरूर बताएं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो लाइक करें, share करें, comment करें और हमारे चैनल को subscribe करना पिल्कुल भी न भूले अब आप अपने laptop में किसी भी तरह की Windows इस्टोल कर सकते हैं Windows 10, 788.1 या कोई भी विंडो आप अपने laptop में insert कर सकते हैं यानि install कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पर पिल्कुल ऐसे ही जैसे hard disk लगी हुई थी यहाँ पर SSD लगा दियो और उसके बाद cover भी close कर दिया है कर दो कर सकते हैं